नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है Online Selling Tips. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कुछ सर्विस के बारे में जो FLIPKART ने अभी हाल फ़िलहाल में चलाए हैं अपने पोर्टल पे सेलर्स के लिए। कुछ कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है और कुछ सेलर पैकेजिंग से रिलेटेड है, तो आज उसी के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली अपडेट है गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र से कि अभी जो वहाँ पे मूवमेंट है सिर्फ गुड्स की, एसेंशियल गुड्स की अलाउड है, बाकी कोई भी नॉन एसेंशियल गुड्स की मूवमेंट उनको नॉन डिलीवरेबल शो कर रही है कस्टमर्स को, मतलब वहाँ से कोई भी कस्टमर ऑर्डर नहीं कर सकता और नॉन डिलीवरेबल आइटम वहाँ तक उनके पास अभी नहीं पहुँच सकती। तो FLIPKART भी महाराष्ट्र के जो ऑर्डर्स हैं अभी वो होल्ड पे रख रहा है जब तक LOCKDOWN एक्सटेंड हो रहा है तब तक, और जब वो LOCKDOWN हट जाएगा तभी वो महाराष्ट्र के ऑर्डर एक्सेप्ट करना स्टार्ट करेगा। तो इसीलिए अभी तक की तो डिस्पैच बाय डेट दिखा रही थी पच्चीस चार दो हज़ार इक्कीस, वो बढ़ के और भी ज़्यादा हो जाएगी क्योंकि LOCKDOWN जो है अभी मई तक एक्सटेंड हो चुका है, तो मई की फर्स्ट वीक से अभी और अगर एक्सटेंड होता है तो ये और भी ज़्यादा इंक्रीज होगी dispatch by date. Second update दोस्तों इसकी FLIPKART में ये है कि अभी के लिए उन्होंने एक सर्वे बना दिया है कि सेलर्स अपना जो अगर काम है, कुछ भी डिफ़िकल्टी फेस कर रहे हैं शॉप ओपन करने में, वेयर हाउस ओपन करने में या डिस्पैच करने में प्रोडक्ट्स को, अगर वो घर से भी कर रहे हैं तो यहाँ पे लिंक उन्होंने एक दिया है, वहाँ पे लिंक पे आप फिल कर सकते हैं। लिंक पे अगर आप क्लिक करेंगे, जैसे अगर आपने पोर्टल ओपन किया, वहाँ पे आप ग्रोथ की टैब में आइएगा, ग्रोथ की टैब आने के बाद या परफॉर्मेंस की टैब में आइएगा, वहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आया होगा टिक टेक दिस सर्वे, ऐसे करके एक ऑप्शन आया होगा। We understand that dynamic and uncertain situation because of COVID might impact your operations. इसमें लिंक पे आप क्लिक करेंगे टेक दिस सर्वे पे, तो आपके पास एक ये ऑप्शन आ जाएगा, would you able to operate your business during this lockdown period. तो अगर आप येस करेंगे तो वो येस होगा, अगर आप नो करेंगे तो आपके पास ऑर्डर आने बंद हो जाएँगे या वो ऑर्डर आपके एक्सटेंड हो जाएँगे जब तक LOCKDOWN है, तब तक आपके ऑर्डर जो है अपकमिंग में आते रहेंगे। उसके बाद आप लिखेंगे अपना please help us with the pin code of your area of business, तो अपना पिन कोड आप वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, आप कौन से पिन कोड से ऑपरेट करते हैं वहाँ पे आप लिखिए। अगर वो ऑपरेशनल होगा तो ज़रूर आपके पास ऑर्डर आएँगे, अगर नहीं होगा तो FLIPKART ऑटोमेटिकली अपकमिंग में आपके ऑर्डर्स सेंड करता रहेगा। यहाँ पे पिन कोड लिखने के बाद आपके पास थैंक यू का ऑप्शन आ जाएगा, मतलब आपने सर्वे फिल कर दिया है। और ये सर्वे फिल करना इसलिए ज़रूरी है कि FLIPKART को भी पता चल सके कि कौन कौन से सेलर अवेलेबल हैं और कौन कौन से नहीं। ठीक है दोस्तों, तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। हाल फिलहाल की कोई भी अपडेट आती है तो मैं ज़रूर आप तक पहुंचाऊंगा। Thank you so much. Online selling tips.